हे गाइस वेलकम और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आप सभी को पता है वीपीडीओ की परीक्षा थी आज स्नातक स्तरीय, जो कि यूके ट्रिपल एस की तरफ से करवाई गई इकतीस दिसंबर को। तो इसी के क्रम में हमने चार पोर्शन इस क्वेश्चन पेपर के सॉल्व कर लिए हैं, जिसमें हमने जीके के देख लिए हैं फोर्टी क्वेश्चन, रीजनिंग के हमने देख लिए हैं दस क्वेश्चन और हिंदी के देख लिए हैं ट्वेंटी क्वेश्चन। जिन भी क्वेश्चन में डाउट था वो मैंने कमेंट में पिन कर दिए हैं पिछली वीडियो में, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अब हम करने वाले हैं इसका चौथा पोर्शन, जो कि है उत्तराखंड से संबंधित विविध जानकारी। इसके हमारे फोर्टी क्वेश्चन दिए गए हैं, हमें इसको सॉल्व करना है और देखना है कि कट ऑफ कहाँ तक जा सकती है इस वीडियो के बाद, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है, यदि कोई उत्तर से दक्षिण की ओर जाता है तो उत्तराखंड में कोसी नदी के तट पर स्थित स्थानों का सही क्रम क्या होगा? उत्तर से दक्षिण की ओर जाने पर सोमेश्वर, अल्मोड़ा, खैरना और बेतालघाट, तो ऑप्शन बी इसमें बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमसे पूछा है, वित्तीय वर्ष 2022-23 में उत्तराखंड राज्य सरकार की प्राप्तियों के विवरण के संबंध में निम्नलिखित चित्र पर विचार करें और दिए हुए विकल्पों से हमें इसको सुमेलित करना है, ठीक है। तो देखिए, केंद्र सरकार से सहायता अनुदान, तो उत्तराखंड को केंद्र सरकार से जो सहायता अनुदान मिलता है वो थर्टी परसेंट यानी कि सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। केंद्र के जो हमारा राज्य का राजस्व है उसमें सबसे ज़्यादा भूमिका किसकी होती है? सहायता अनुदान की होती है, जो कि केंद्र सरकार से मिलता है। तो केंद्र सरकार से हम आ, मतलब कि दो को मिलाएंगे ए से, तो ऐसा आपको दिख रहा है ऑप्शन बी में, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है फिफ्टी थ्री में पूछा है, निम्नलिखित में से किसे पांचवा धाम यात्रा का संज्ञा दी जाती है? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? खतलिंग रुद्रा देवी यात्रा। अगला क्वेश्चन है 54 जिसमें पूछा है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर संबंधी इन दोनों कथनों पर विचार करना है। तो देखिए, इसमें पूछा है उत्तराखंड में पाए जाने वाले भरल व कस्तूरी मृग वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में शामिल है, जो कि बिल्कुल करेक्ट है। नीचे दिया गया है दो धनेश अनुसूची दो में शामिल है, जो कि इनकरेक्ट है। तो यहाँ पर केवल एक सही होगा, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये पेपर सेट सी है, तो इसी के अकॉर्डिंग आप देख लेना। अब है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव जिसमें पूछा है सरों हारुल और छोपती लंगवीर क्या है? ये उत्तराखंड के फोक डांस हैं, लोक नृत्य है। अगला क्वेश्चन है, इसमें हमें सुमेलित करना है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है देहरादून में। फिर पूछा है मायावती आश्रम कहाँ पर स्थित है? ओ सॉरी, ये आ, एक मिनट, हाँ इसको करेक्ट कर लेना, मैंने गलती से बोल दिया कि जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान का मुख्यालय देहरादून है, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर देखिए झंडा मेला जो है देहरादून से सुमेलित हो रहा है, बिल्कुल सही है, क्योंकि झंडा मेला कहाँ लगता है? देहरादून में लगता है। आ, फिर उसके बाद है चैती मेला, चैती मेला कहाँ लगता है? उधम सिंह नगर के काशीपुर में लगता है। ये दोनों बिल्कुल करेक्ट हैं, जबकि यहाँ पर लिखा है आ, बाकी जो दो ऑप्शन है वो इनकरेक्ट हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही हो जाएगा, थ्री और फोर इसमें सही है, ठीक है। अब अगला है फिफ्टी सेवन, फासना शिखर शैली मंदिर किससे संबंधित है? ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, इसको आप देखेंगे, अभी इसको हम स्किप कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट है, इसमें बताना है कि कौन सा कथन सत्य है इसमें, ठीक है। तो 1839 में कुमाऊं कमिश्नरी को दो जिलों में विभक्त किया गया था, ये सही कथन है। फिर उसके बाद दूसरा कथन है जी डब्ल्यू ट्रेल प्रथम बंदोबस्त 1815 से 16 में बंदोबस्त अधिकारी था, ये भी बिल्कुल सही कथन है। फिर उसके बाद है आठवें बंदोबस्त को पौ बंदोबस्त भी कहा जाता है, ये गलत है। और ग्यारहवां बंदोबस्त इम्बर्टसन बंदोबस्त के नाम से लोकप्रिय हुआ, ये बिल्कुल सही है। तो वन टू एंड फोर यानी कि ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला है कुमाऊं में किसी व्यक्ति को असाधारण बहादुरी के लिए दान दी गई भूमि को क्या कहते हैं? आई थिंक इसका ऑप्शन बी सही होगा, रौत। फिर उसके बाद हमें सुमेलित करना है और सही उत्तर हमें कूट से देखना है, ठीक है। तो इसमें देखिए रेणुका देवी मंदिर, रेणुका देवी मंदिर कहाँ होगा आपका? ये होगा आपका नाकुरी से मैच हो जाएगा। फिर उसके बाद है रघुनाथ मंदिर, रघुनाथ मंदिर आपका देवप्रयाग में, परशुराम मंदिर आपका फरासू से सुमेलित होगा और माता मूर्ति मंदिर, माता मूर्ति मंदिर माणा से सुमेलित हो जाएगा। तो इस प्रकार देखिए ए का हमें टू चाहिए, तो ये ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो जाएँगे, ठीक है, ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो जाएगा। अब है कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है पूछा है, नहीं है पूछा है। तो देखिए यहाँ पर कटारमल सूर्य मंदिर कहाँ है? अल्मोड़ा कोसी, ये बिल्कुल सही है। उसके बाद थल केदार, थल केदार बिल्कुल गलत दिया है। भरत गुफा पिथौरागढ़ गलत दिया है। गोलू देवता का मंदिर चितई मंदिर, ये बिल्कुल सही दिया है। तो यहाँ पर देखिए सही नहीं है पूछा है तो बी और डी बिल्कुल सही नहीं है, बी और डी सही नहीं है तो ऑप्शन डी इसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब है सिक्सटी टू में पूछा है उत्तराखंड के किस जिले में ट्यूलिप गार्डन विकसित किया गया है? ट्यूलिप गार्डन कहाँ विकसित किया गया है? पिथौरागढ़ में। अगला क्वेश्चन है जिस प्रकार चेस चौसवाणी भोज्य पदार्थ गढ़वाल से संबंधित है उसी प्रकार कौन सा भोज्य पदार्थ कुमाऊं से संबंधित है? तो आई थिंक इसका करेक्ट आंसर होगा गथवाणी। और अगला है जनपद बागेश्वर से कौन कौन जिले घिरे हुए हैं? जनपद बागेश्वर से कौन सीमा खाता है? पिथौरागढ़, अल्मोड़ा और चमोली, ठीक है। अगला है 2020-21 के उत्तराखंड के क्रॉपिंग पैटर्न के अनुसार निम्न फसल को कुल बोए गए क्षेत्रफल के बढ़ते हुए क्रम में हमें व्यवस्थित करना है, बढ़ते हुए क्रम में लगाना है। तो देखिए ऑप्शन बी देखिए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। मंडवा सबसे कम है, फिर उसके बाद गन्ना थोड़ा ज़्यादा है, फिर उसके बाद धान थोड़ा ज़्यादा है और सबसे ज़्यादा क्या है, गेहूं है। तो इसीलिए ऑप्शन बी इसमें करेक्ट हो जाएगा क्योंकि इसको हमें बढ़ते हुए क्रम में लगाना है, ठीक है। अगला है उत्तराखंड राज्य में पर्यटन उद्योग को अधिनियमित करने वाली संस्था निम्न में से कौन सी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड पर्यटन विकास परिषद। फिर पूछा है पंचबद्री निम्न में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? ध्यान बद्री, वृद्ध बद्री, आदि बद्री, भविष्य बद्री। यहाँ पर श्री बद्रीनाथ और ध्यान बद्री, योग ध्यान बद्री लिखना चाहिए था और यहाँ पर ये थोड़ा कंफ्यूजिंग हो रहा है तो आई थिंक इसमें ए ऑप्शन आपको टिक करना चाहिए। देखते हैं इसका आंसर क्या होता है। सिक्सटी एट में पूछा है कि लोक आभूषणों में से कौन सा सुमेलित नहीं हो रहा है यहाँ पर। तो देखिए मुनड़े जो हैं वो कहाँ पहने जाते हैं? कानों में पहने जाते हैं और पौंची पहनी जाती है हाथों की कलाइयों में, ठीक है। चरेऊ गले में पहना जाता है तो ये गलत लिखा है। और आपका जो तीसरा और फ़र्स्ट है, इसमें गलत हो जाएगा क्योंकि हर हिरौदा तो मुझे पता नहीं, लेकिन चरेऊ तो पता है, इसलिए वन और थ्री को हम देखेंगे इसमें। ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन। इसमें दो कथन दिए गए हैं। उत्तराखंड एमएसएमई नीति 2015 में प्रदेश को पाँच श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। तो देखिए यहाँ पर ये इनकरेक्ट होगा फ़र्स्ट कथन। फिर है इस नीति के अंतर्गत उत्पादन इकाइयों को उत्पादन प्रारंभ करने की तिथि से अधिकतम पंद्रह वर्ष तक अथवा 31 मार्च 2030 तक जो भी पहले हो नीति में प्रदत्त वित्तीय प्रोत्साहनों का लाभ अनुमन्य होगा। तो दूसरा कथन भी इनकरेक्ट ही लग रहा है। तो देखिए इसका हो जाएगा एक और दोनों, दो दोनों ही गलत हैं। अगला है घी संक्रांति को हम और क्या बोलते हैं स्थानीय भाषा में, तो ओलगिया कहा जाता है। फिर है कौन सा कथन सही है बताना है। अब हमें बताना है कि कौन सा कथन सही है, बहुत सारे भी हो सकते हैं, ठीक है। लखवाड़ मेला जौनसार बावर का लोकप्रिय मेला है, बताइए है या नहीं है? बिल्कुल है। लखवाड़ मेला जौनसार बावर जो क्षेत्र है उसका लोकप्रिय एक मेला है। फिर उसके बाद है शनिगाड़ मेला चैत्र नवरात्रि में आयोजित होता है, ये भी बिल्कुल ठीक है। सेलकू उत्सव भागीरथी घाटी का प्रसिद्ध त्यौहार है उत्तरकाशी में, तो बिल्कुल सही है। हरियाली पूड़ा उत्सव मुख्य रूप से विवाहित कन्याओं से संबंधित है, तो ये रॉन्ग हो सकता है। तो one two three option C में है वन टू थ्री, ठीक है। अब अगला है आ, क्या करना है हमें, इसको सुमेलित करना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम देखेंगे हाट कालिका मंदिर। हाट कालिका मंदिर आता है गंगोली हाट में, नाम से भी पता चल रहा है आपको। वाराही देवी का मंदिर कहाँ है? चंपावत देवी धुरा में है। सुरकुंडा देवी का मंदिर धनौल्टी। छिन्नमस्ता देवी का मंदिर कहाँ हो जाएगा फिर? कालीमठ में। तो ऐसा आ रहा है हमारे ऑप्शन ए में। अगला है सुमेलित कर सही कूट का चुनाव करना है हमें कि कौन इस कूट में से कौन सा बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। सबसे पहले हम देखेंगे जागर देख लेते हैं। जागर क्या होता है? Matching question number seventy three का ना। तो देखिए जागर देखने वाले थे हम। जागर हमारा लोक मान्यताओं पर आधारित लोक गाथाएँ होती हैं, इसलिए जागर बोला जाता है उनको। फिर मालूशाही का नाम आपने सुना होगा, राजूला मालूशाही की ये प्रेम कथा है, तो वन को हम डी से मिला देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद आता है पावड़े अथवा भड़ो, ये वीर रस पर आधारित हैं। हुड़की बोल ये कृषि खेतीबाड़ी पर आधारित लोक गाथा है। तो कैसे हो रहा है ये, फर्स्ट का डी आ रहा है, सेकंड का सी आ रहा है, थर्ड का बी आ रहा है, फोर्थ का ए आ रहा है, तो ऑप्शन ए इसमें करेक्ट हो जाएगा।
अगला देखिए सेवेंटी फोर में पूछा है, उत्तराखंड राज्य में राज्य अवसंरचना एवं औद्योगिक विकास निगम सिडकुल की स्थापना कब की गई? 2002 में की गई। अब हमें कथन दिए गए हैं, चैत के महीने को नाच दो मैनो, नाच का महीना कहते हैं, सही है। चैत के महीने में मायके आई लड़कियाँ भी झुमोला और बसंती गीतों के साथ नाचती है। तो यही गीत होते हैं क्या? ये भी मुझे सही लग रहा है, कथन एक और दो दोनों ही आई थिंक इसमें सही होंगे। फिर उसके बाद है, सुमेलित करना है। सबसे पहले देखिए चौफुला क्या है, लोक नृत्य है। फिर उसके बाद बारहमासा क्या है, लोकगीत है। देवगुरु देवगुरु क्या है, चोटी है। और देवस्थल क्या है, एक वैधशाला है है ना। तो ये कहाँ से मिल रहे हैं, ए का फोर, ए का फोर किधर आ रहा है, बी और डी दोनों ऑप्शन में आ रहा है। बी का, सॉरी, ए का टू, ए का टू मिलाया था हमने, तो ए का टू आ रहा है हमारा ऑप्शन ए और सी में। फिर उसके बाद बी है हमारा फोर में आ रहा है, ये भी बिल्कुल सेम ही हो रहा है। फिर सी हमारा वन में आ रहा है, तो इसका मतलब ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी सही होगा। फिर उसके बाद देखिए हमें सही विकल्प का चयन करना है। सबसे पहले है मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना, इसकी शुरुआत कब हुई? इसकी शुरुआत हुई थी मई 2020 में। मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना की शुरुआत हुई है 2 सितंबर को। ऐसे मैच कर लेते हैं वरना हम भूल जाएँगे। मिशन गौरा शक्ति ये है अक्टूबर 2020 और मुख्यमंत्री महालक्ष्मी धन योजना ये है 3 अप्रैल 2021। तो डी का सीधे देख लो थर्ड, अच्छा यहाँ पे तो सभी थ, दो थर्ड हैं। फिर उसके बाद ए का फोर, ए का फोर भी है। फिर उसके बाद बी का टू, बी का टू हो रहा है ना, तो हमारा ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो जाएगा। अगला है सेवेंटी एट, इसमें भी हमें मैचिंग करनी है। तो देखिए अल्मोड़ा को हम मैच कराएँगे बाल मिठाई से, फिर उसके बाद बागेश्वर को हम मैच कराएँगे ताम्रशिल्प उत्पाद बंडवा बिस्किट से, फिर हम हरिद्वार को मैच कराएँगे गुड़ और शहद से, और नैनीताल को कैंडल मेकिंग क्राफ्ट होता ही है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही है इसमें? ऑप्शन सी सही है। अगला है निम्नलिखित में से किसने पहली बार टिहरी रियासत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत की? तो कई बार पूछ लिया गया है, प्रताप शाह इसका करेक्ट आंसर है। गोट संबंधित है, गोट किससे संबंधित है? पशुपालन से संबंधित है। गाय भैंस रखने वाला जो पशुपालन का मतलब पशुओं को रखने वाला जो कमरा होता है उसको गोट ही कहा जाता है पहाड़ी भाषा में। फिर देखिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है पूछा है, तो आपका ऑप्शन डी सीधे सीधे दिख रहा है, ऋषिगंगा ऋषिकेश में गंगा से मिलती है, तो ये इनकरेक्ट हो जाएगा। फिर देखिए आगे दो कथन है, आरंभिक कत्यूरी राजाओं की राजधानी अस्कोट थी, ये बिल्कुल गलत है। अस्कोट की पहाड़ियों से गोमती नदी निकलकर काली नदी में मिल जाती है, ये भी बिल्कुल गलत है, तो दोनों ऑप्शन गलत है। अगला है 83 ककोड़ा खाल किस आंदोलन से संबंधित है? ये बे, बेगार, कुली बेगार से संबंधित है। फिर है मैचिंग करवानी है हमें देवीधुरा मेला, देवी धुरा का मेला कहाँ किस अवसर पर लगता है? आई थिंक ये लगता है रक्षाबंधन के अवसर पर। उत्तरायणी मकर संक्रांति से मिल जाएगा। गौचर कहाँ से मिलेगा फिर? फोर्टीन नवंबर से। तो ठीक है, इसका क्या हो जाएगा फिर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। फिर है ज्यूला नापने की इकाई है, मतलब भूमि को नापने की इकाई जूला है, ठीक है। अगला है आ, सही मिलान करना है हमको इसमें क्वेश्चन नंबर एट्टी सिक्स। तो देखिए सबसे पहला है उत्तराखंड न्यायिक एवं विधिक एकेडमी, तो ये हम आ, पता है हमें भवाली में है। फिर उसके बाद है डॉक्टर बर्थवाल हिंदी एकेडमी, तो ये कहाँ है? ये देहरादून। फिर उसके बाद है राजीव गांधी साहसिक खेल एकेडमी, ये टिहरी में। उत्तराखंड ग्राम्य विकास संस्थान रुद्रपुर में। तो इस प्रकार से ए का फोर हो जाएगा, फिर बी का वन हो जाएगा एंड सी का टू हो जाएगा, ऑप्शन बी इसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला है नवंबर 2022 के उत्तराखंड निर्यात आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा मद उत्तराखंड के सबसे बड़ा निर्यात मद रहा है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा केमिकल प्रोडक्ट्स यानी कि रासायनिक उत्पाद। निम्नलिखित में से देवदार वृक्ष का वानस्पतिक नाम क्या है? सेड्रस देवदार नाम है इसका। फिर है स्वतंत्रता संग्राम में उत्तराखंड संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है पूछा है। तो देखिए कालू मेहरा गुप्त सैनिक संगठन का निर्माण किया उन्होंने। 1857 लोहाघाट के ब्रिटिश बैरक पर आक्रमण हुआ। अठारह सौ इकहत्तर में अल्मोड़ा अखबार का प्रारंभ हुआ, बिल्कुल सही है। अठारह सौ सत्तर में देहरादून में डिबेटिंग क्लब, अल्मोड़ा में डिबेटिंग क्लब की स्थापना हुई। यहाँ पे अल्मोड़ा आना चाहिए था, तो ऑप्शन डी इसमें हो जाएगा। लास्ट हमारा क्वेश्चन है डेक्रास संबंधित है। डेक्रास संबंधित है देवी और देवताओं के क्ले मॉडल से। क्ले यानी कि मिट्टी के जो मॉडल बनते हैं, मृदा बनते हैं, मृदा नमूना बनते हैं वो, ठीक है। तो इस तरह से हमने उत्तराखंड का भी सॉल्यूशन देख लिया है। अब आप लोग अपने मार्क्स बताएंगे क्योंकि सारे ही पोर्शन हमने सॉल्व कर लिए हैं। हंड्रेड में से आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं आप कमेंट बॉक्स में बताना, ताकि इसकी कट ऑफ का अंदाज़ा सभी को हो जाए। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। इसी तरह की और वीडियो को चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा।